Hello Munchkins, my name is Oshin और आज हम लोग रॉबर्ट फ्रॉस्ट द्वारा लिखी गई एक छोटी सी प्यारी सी पोएम Fire and Ice को सिर्फ 90 सेकंड्स में समराइज करेंगे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इस पोएम में हमारे पोएट ने Fire और Ice दोनों को सिंबलाइज करा है। जहां Fire stands for desire and passion, वहीं Ice का मतलब है हेट्रेड और इंडिफरेंस। तो इस पोएम में हमारे जो ऑथर है, पोएट है, वो सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि जो दुनिया है वो या तो सिर्फ हेट्रेड यानी आइस या फिर Fire यानी कि पैशन की वजह से ही खत्म होगी। तो पोएट जो है स्टार्टिंग में Fire को थोड़ा सा बोलते हैं कि ये ज़्यादा दुनिया को डिस्ट्रॉय कर सकती है, क्योंकि कहीं ना कहीं पर्सनली उन्होंने डिजायर को, ग्रीड को फेस भी करा है। बट वहीं बोलते हैं कि आइसी हेट्रेड भी दुनिया में इतनी कम नहीं है कि अगर दुनिया को दोबारा खत्म होना हो तो भाई दुनिया में इतनी हेट्रेड भी है कि दुनिया दोबारा से खत्म हो सकती है। तो कहने का मतलब यह है कि ये दोनों के दोनों एक्सट्रीम ह्यूमन इमोशंस जो हैं वो कंट्रोल में रखने चाहिए, वरना ये पूरी दुनिया को और हमको तबाह कर देंगे। अगर हम थीम की बात करें तो obviously like I told you it is about destructive power of human hatred and desire. तो हर इमोशन को कंट्रोल में रखें तभी बेटर रहेगा। और अगर पोएटिक डिवाइसेस की बात करें तो इंपॉर्टेंट पोएटिक डिवाइसेस में सिंबोलिज्म, पर्सोनिफिकेशन और इमेजरी है, तो इन पे जरा ज्यादा फोकस करेगा। So thank you, have a nice day.